नमस्कार दोस्तो टूडे नोलेज यूटूब चैनल पे आपका एक बार फिर से सवागत हैं इस वीडियो में हम भगुलिक विचारधारा से रेलेटीड कुछ कुछ कुशन्स करेंगे इंपोर्टेंट है हर अग्जाम में पूछी जाते हैं लेकिन उससे पहले जीन दोस्तों अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है प्लीज उन से रिक्वेस्ट है कि उससे कर ले और बैल आइकन को दबा ले ताकि जब भी हमको नए वीडियो अप्लोड करें तापको नोडिक्शन मिले तो चली स्टार्ट करते हैं आज की मोस्ट इंपोर्टेंट इसका ताथ पर ये गरेट सिंथेसिस अर्थात महान संसलेशन है अर्भी भासा के साबद से तोलमी की दूसरी महतोपुन रतना दी जोगृती है जिसे कहते हैं बुगोल की गाइड क्या कहते हैं इसको बुगोल की गाइड अईलेक जिंडर्वान हमबोल्ट का जनम कब और कहां हुआ शत्रा सो उनेतर में बरलीन में मूल रुप से जर्मनी की निवासी है सत्यकथन है हमबोल्ट ने वनस्पती भुगूल की अलग साखा के रुम में स्थापना की ये भी सही है उनका यह विचार जहां वर्षा हदिक है वहाँ वन वनस्पती की बे दीखता है अभी भी महतोपुन माना जाता है ये भी सही है महादवी प्यता की अवधालना हमबोल्ट की देन है ये भी सही है हमबोल्ट ने भावगोलिक अध्यनों में किन विधियों यानि कि विधी तंतर को अपनाया आनुभाविक विधी, करंबद विधी और तुलनातंग विधी इन तिनों ही विधियों का उसने अपने भावगोलिक अध्यनों में परियोग किया था बुगोल के संधरम में हम बोल्ट ने किस सबद का परियोग किया शुरिष्टी वर्णन सबद का हिमावलित यानि कि परमाफरोष्ट सबदावली का सरवपर्थम परियोग किसने किया हम बोल्ट ने आधुनिक वैज्यानिक यूग के एक संस्थापग कारल रिटर का जनाम कब और कहां हुआ 1789 में जर्मनी में कहां वा था 1789 में जर्मनी में निमन में से कारल रिटर की रचना का सही सुमेलित यूगम है उरॉप भवगोलिक एतिहासिक व सैंखी के चितरन 1800 यूश्व में ये भी सही है उरॉप की धरातलिय प्रकर्ती एवम आर्थिक संसादनों पर उरॉप के 6 मान चितर 1807 यूश्व में प्रकासित ये भी सही है यूरोप के भुगोल का दवितिय खंड अठार सो साथ इस्वी में परकासित ये भी सही है येनी की उपरियुक्त सभी कथम सत्य है नीमन में से कारल रिटर की रचना का सही सुमेलित यूगम है भुगुलिक गरंथ अरड कुंडे का पर्थम खंड अफरीका महादुईप अठार सो सत्रा इस्वी में परकासित ये भी सुमेलित है अरड कुंडे का दवितिय खंड एसिया महादुईप अठार सो अठारा इस्वी में परकासित ये भी बिलकुल सुमेलित है पर्थमित के संसाधन अधार सथी सिश्विय में प्रकासित ये भी बिलकुल सही है तो इसमें सभी बिलकुल सुमेलीत है किसने बुगोल के लिए अरड़कुंडे सबद का परियोग किया था कारल रिटर ने किसने ये सिद्ध करने का परियास किया कि पर्थवी का निर्मान मनुस्य के लिए हुआ है कारल रिटर ने पर्थवी एवं उसके निवासियों में गनिष्ट संबन है किसी एक तत्तों का अन्य तत्वों के अभाव में अध्यन नहीं किया जा सकता है यह कथन किसका है कारल रिटर का कारल रिटर किस विचार धारा के पौशक थे वातावरण निष्चेवाद के स्रिष्टी का नियोजन करता इसवर है यह किसका मानना है कारल रिटर का क्या मानना है उनका कि स्रिष्टी का नियोजन करता कौन है इसवर है कारल रिटर ने अपने अध्यनों में किस विधी का परियोग किया है आनो भाविक विधी, विशलेशन तथा संसलेशन विधी और मानचित्रन विधी इन तीनों ही विदियो का उचने अपने अध्यनों में परियोग किया है बरलीन जोगरोफिकल सोसाइटी किसने स्थापित की थी कारल रिटर ने कथन हमें पर्थवी के नियमों के बारे में स्वेम पर्थवी से पूश्ताज करनी चाहिए किसी से संबन दित है कारल रिटर से रिट्र की पदती विधी विधान कही जाती है निगम नात्मक निमन में से फ्रेडरीक रेटजल की रचना का सही सुमेलित यूगम है डार्विन के विकासवादी सिधान्त की समालोचना सन अठार सो उनेतर में परकासित ये भी सही सुमेलित है भूमदे सागरिय तटके जीव परकासित सन अठार सो सत्तर में ये भी बिल्कुल सही सुमेलित है एक प्राणी वेता की यात्राएं यानि की ट्रेवल्स ओफ नेचुरलिस्ट सन अठार सो भैतर में परकासित ये भी बिल्कुल सुमेलित हैं तो उपर्युक्त सभी सुमेलित हैं नीमन में से फ्रेडरिक रेटजल की रचना का सही सुमेलित यूगम है उतरी अमेरिका का भोतिक यम सान्सकर्तिक भूगोल दो खंडों सन 1888 और सन 1880 में बिल्कुल सही है इन्थरूपो जोग्रोफी दो खंडों में पर्थम खंड एन इंट्रोटेक्शन टू दा अप्लिकेशन ओफ जोग्रोफी तु हिस्ट्री सन 1882 और दवीती खंड दा जोग्रोफीगल डिस्ट्रिबूशन ओफ मैनकाइंड सन 1888 के नाम से भी जाने जाते हैं रैटजाल के इस गरन से मानव भुगोल का विकासवा ये भी सही सुमेलीता है वोलकर कुंडे टीन खंडों में सन 1885 और 1886 और 1888 में परकासव इसका अंग्रेजी अन्वाद दा हिस्ट्री ओफ मैनकाइंड है ये भी सही सुमेलीता है तू परियुक्त सही हुग सुमेलीता ह नीमन में से ठ्रेडरिक रैटजाल की रचना है ड्यूसलेंड सन 1889 में परकासित सही है वेरगिली चेंडे इरडी कुंडे सन 1902 में परकासित ये भी सही सुमेलीता है और रैटजाल की ही रचना है जर्मनी का भूगोल ये भी रैटजाल की रचना है तो उपरियुक्त सभी रचना है किसकी है रैटजाल की है अगला क्यूसन करते हैं सत्य कथन बताना है पूरण सक्सम ही अस्तीतों में बने रहने के अधीकारी है यानि कि सर्वाइवल ओफ दा फिटास्ट डार्विन का य अल्कुल सत्य कथन है राज्ये छित्र की वर्दी का यह नियम है कि वह विक्षित बनने के लिए अपने छेत्र का विस्तार करें ये भी सही है उच्चितर सभ्यता अधम कोटी की निमंतर सभ्यता को मिटा कर यानि विजित बन कर विश्तार प्राप्च करती है ये भी सही है तो उप्रियुक सभी कतन सत्य है मानव समुदायों को विशेश परियावरणों में अस्तितव बनाय रखने के लिए उसी भाती संगर्ष करना चाहिए जैसे पौधेव जीव पस्सू आधी करते हैं यह सामाजिक डार्विनवाद कहलाता है यह किसने सपष्ट किया रेट जेल ने बहुतिक भुगोल और मानव भुगोल उपरियुकते दोनों है बुगोल की परकरती एम बुगोल की परकरती एक संदर्ष किसकी रचनाय है हारट सोरन की आज जहां कहीं उची सभेता मिलती है वहां एक निश्चित परकार की जलवायू मिलती है अतीत में भी उसी तरह की जलवायू वहां विद्यमान थी जहां उची सभेता का विगास हुआ था यह कथन किसका है हंटिंग्टन महोदे का निमन में से हंटिंग्टन की रचना है एशिया का सपंदन यानि की दा पल्स ओफ एशिया उनिस साथ में परकासित ये भी उनकी रचना है पेलेस्टाइन एवं उसका रुपांत्रन ने 1911 में प्रकासित ये भी हंटिंगटन की ही रचना है और सभेता एवं जल्वाई यानिकी civilization and climate निसंपंदरा में प्रकासित ये भी हंटिंगटन की रचना है तो यानिकी ऊपरियुगत पि सभी aham हन्टिंग्तन महोधे की हैं निमन में से हांटिंग्टन की रचना है आर्थिक एवं सामाजिक भुगोल यानिकी एकोनोमिक एंड सोंषल जीविए गणीतिये परीकलन अभीगम यानिकी क्वान्टिटीव अप्रोच का पालन किया था हंटिंग्टन ने मानव भूल के संस्था पगे बलास का जनम कब और कहां हुआ 845 इश्वी में पेरिशनगर में निमन में से बलास की रचना है इरोप के राजे एवं राष्टर 889 इश्वी ये भी बलास की रचना है वार्शिक गर्नत माला यानिके एडलास जनरल वाइडल लाबलाचे का पहला संस्करन परकासित 889 में ये भी सही है और यूरूप की मानचित्रावली येनिके एडलास जनरल वाइडल लाबलाचे 844 इश्वी में परकासित ये भी तो उपरियुक्त सभी बिल्कुल सही हो जाएंगे अभिनाओ फ्रांस में नवीन भूगोल की विकास का सरे एक मातर भूगोल वेता को है और वो है बलास महोदे निमन में से बलास की रचना है पूर्वी फ्रांस का भूगोल 1917 इस्वी बिल्कुल सही है मानव भूगोल की सिधान्त 1923 इस्वी ये भी सही है वार्षिक संद्राब गरंच सूची यानिकी बाइबलियुग्राफी ये भी सही है प्राकृतिक वातावरन मानव को अनेक संभावनाय परदान करता है उसके बदले में मानव अपनी आवसकताओं इच्छाओं तथा समताओं के आधार पर उनका उप्योग करता है यह कथन किसका है बलास महोदे का सत्य कथन है बलास ने सूनिशित किया कि जन संख्या ते तेल बूंदवत नहीं फैलती वह तो आरम में खंड खंड में परवालवत वर्दी पराफ्ट करती है तो ये कथन भी बिल्कुल क्या है? सत्य है बलास ने मत व्यक्त किया कि सारे भवगोलिक विकासों के पीछे एक तक के नियम का योग है ये भी सही है और बलास का विचार था कि संपूरण भवगोलिक विकास में परमोख भावना पार्थिव एकता की है ये भी सही है तो प्रियुक सभी कथन सत्य है कारल सावर का जनम कहां हुआ था? सुउत्राजे अमेरिका में सांस्कृति भवोल का अगर्णी विद्वान माना जाता है कारल सावर को कारल सावर ने सरवपर्थम सन 1925 में छित्री विभिन्ता यानि कि एरियल डिफ्रेंशियेशन सबद का परियोग किया बाद में किस ने इसकी विश्यद व्याख्या की थी? हारट सोरन ने संभवाद सबद का परियोग सरवपर्थम किस फ्रांसी सी विद्वान ने किया था? लुसियन फेबरे ने तो दोस्तो ये थे आज के most important questions फिलाल इस वीडियो में इतना ही थन्यवाद